क्या है, व्याकरण शिक्षण के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन नंबर ए है, व्याकरण शिक्षण के लिए समय सारणी में अलग से काव्यांशों की व्यवस्था होनी चाहिए, यह जो है गलत है। दूसरा हमारा दिया है, भाषा प्रयोग की अपेक्षा भाषा नियमों को ही जो है महत्व देना चाहिए, नहीं, बिल्कुल गलत। तीसरा दिया है, बच्चे परिवेश में उपलब्ध भाषिक प्रयोगों के आधार पर स्वयं भाषा के नियम बनाने की क्षमता रखते हैं। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, बालकों की मौखिक भाषा के सतत आकलन का सबसे बेहतर तरीका है। तो सबसे बेहतर तरीका क्या होता है? पहला दिया है, सुन सुने हुए को दोहराने के लिए कहना, नहीं। शब्द पढ़वाना, नहीं। विभिन्न संदर्भों में बातचीत करना, बिल्कुल सही। सतत और व्यापक मूल्यांकन मुख्य रूप से बल देता है, तो यह किस पर बल देता है? बच्चे के व्यवहार का सतत अवलोकन करने पर जो है बल देता है। क्वेश्चन क्या है, गद्य शिक्षण का मूल उद्देश्य है, तो इसका मूल उद्देश्य होता है भाषा ज्ञान। नाटक शिक्षण की उपयुक्त विधि है, तो नाटक शिक्षण की उपयुक्त विधि कौन सी है? कक्ष अभिनय प्रणाली। निम्नलिखित में से कौन सा लेखन शिक्षण का उद्देश्य है? पहला है श्यामपट्ट लेख लिखना, बिल्कुल सही। दूसरा दी, दूसरा दिया है सोचने एवं निरीक्षण करने के उपरांत भाव को क्रमबद्ध रूप से व्यक्त करना, बिल्कुल सही। शब्दों की शुद्ध वर्तनी लिखना, सही। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा, उपरोक्त सभी हो जाएगा। लेखन कौशल में कौन सा पक्ष सबसे अधिक महत्वपूर्ण है? पहला है प्रिंट समृद्ध वातावरण, नहीं। सब अपने अनुभवों की लिखित अभिव्यक्ति, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट हो जाएगा। उसने पढ़ा, उसने खाया और उसने चीखा जैसे भाषा प्रयोग दर्शाते हैं। पहला दिया है नियम का उल्लंघन नहीं, संदर्भ की समझ न होना बिल्कुल गलत, नियम कटस्थ न होना गलत। यह क्या है? नियमों का अति सामान्यीकरण है। ऑप्शन क्वेश्चन क्या है, मुहावरे और लोकोक्तियों का प्रयोग करना भाषाई अभिव्यक्ति को प्रभावित बनाता है, बिल्कुल सही। बच्चों के ज्ञान का आकलन करने में सर्वाधिक सहायक है, तो बच्चों के ज्ञान के आकलन करने में सबसे ज़्यादा कैसा क्वेश्चन सहायक होता है? वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो है सहायक होता है। अध्यापक विद्यार्थियों की भाषाई कुशलता का आकलन करने के लिए उन्हें आपस में बातें करने के लिए कहता है, वह प्रयोग करता है, तो वह जो है निरीक्षण विधि का प्रयोग करता है। क्वेश्चन क्या है, मुदिता आठवीं कक्षा में हिंदी भाषा पढ़ाती है। कविता के भाव के बारे में बातचीत करते समय आप उन्हें किस बात के प्रति सचेत करने की सलाह देंगे? पहला दिया है, कविता को गद्य में परिवर्तित करने वाली गतिविधि कविता शिक्षण का अनिवार्य पक्ष है, बिल्कुल गलत। दूसरा दिया है, कविता की भाषा व्याकरण पर विशेष बल दिया जाए, नहीं। तीसरा है, कविता में अलंकार रस पर विशेष बल दिया जाए, नहीं। कविता में एक निश्चित भाव अर्थ नहीं हो सकता, बिल्कुल सही।
अगला क्वेश्चन क्या है, पढ़ना के बारे में कौन सा कथन उचित नहीं है? पहला दिया है पठन सामग्री का बच्चों की समझ और पुनरानुभव से संबंध होना चाहिए, नहीं। सक्षम पाठन प्रत्येक शब्द पर ध्यान देते हैं, बिल्कुल सही। क्या है हमारा, पढ़ना कौशल में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो पढ़ना कौशल में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए है शब्द वाक्यों को शुद्ध रूप से उच्चारित करना, नहीं। केवल अक्षर पहचानना, नहीं। तेज गति से पढ़ना, नहीं। ऑप्शन नंबर डी क्या है, संदर्भानुसार अर्थ ग्रहण करना। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन क्या है, सुलेखा ने पाठ को पढ़ते हुए जीवन को जिंदगी पढ़ा, यह इस ओर संकेत करता है कि पहला दिया है उसे अक्षर की पहचान में भ्रम हो जाता है, नहीं। उसे केवल पठन अभ्यास की बहुत आवश्यकता है, नहीं। सुलेखा ध्यान से नहीं पढ़ती, नहीं। ऑप्शन नंबर डी क्या है, वह अक्षर पहचान के बजाय अर्थ को समझते हुए पढ़ रही है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन क्या है, उच्च प्राथमिक स्तर पर व्याकरण शिक्षण की प्रयुक्त प्रणाली है। तो कौन सी प्रणाली उपयुक्त होती है? आगमन निगमन प्रणाली जो है उपयुक्त होती है। अगला हमारा है वाक्य शिक्षण के लिए यह आवश्यक है कि छात्रों को गठन की सामान्य बातों से भली भांति परिचित करा दिया जाए। अर्थ अथवा भाव द्योतन की दृष्टि से वाक्य के कितने प्रकार होते हैं? तो कितने प्रकार होते हैं वाक्य के? आठ प्रकार होते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, प्रश्न पत्र में आवश्यक है। पहला दिया है बच्चों की भाषा प्रयोग की क्षमता को जांचने के लिए निबंधात्मक प्रश्नों की अत्यधिक संख्या नहीं। दिया है बच्चों के विषय संबंधी ज्ञान को जांचने के लिए अत्यधिक वस्तुनिष्ठ प्रश्न का होना नहीं। अत्यधिक कठिन प्रश्नों का होना बिल्कुल गलत। सभी प्रकार के प्रश्नों का होना आवश्यक है। क्वेश्चन क्या है, मूल्यांकन की विशेषता है। तो मूल्यांकन की विशेषता क्या होती है? बिना किसी भेदभाव के मूल्यांकन करना यह मूल्यांकन की विशेषता होती है। क्वेश्चन है भाषा शिक्षण में पाठ्य पुस्तकों के अतिरिक्त कौन सा सबसे कम प्रभावित है? तो कौन सा सबसे कम प्रभावित है? प्रश्नों के उत्तर लिखना जो है कम प्रभावित होता है। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, लेख क्षमता का विकास करने के संदर्भ में आपके लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्या है? पहला दिया है सुंदर लेखन का अभ्यास, मानव वर्तनी का प्रयोग, दिया है सुनी पढ़ी और समझी हुई बातों की स्वाभाविक लिखी अभिव्यक्ति। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन क्या है, गद्य पाठों के शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। दिया समृद्धि भाषा प्रयोग के उदाहरण प्रस्तुत करना, समस्त गद्य विधाओं का पूर्ण ज्ञान देना, बिल्कुल सही। क्वेश्चन है ग्रहात्मक कौशल में शामिल है। तो कौन सा कौशल शामिल है? सुनना और बोलना जो है शामिल है। मुहावरे तथा लोकोक्तियों का प्रयोग दिया है भाषा शिक्षण का एकमात्र उद्देश्य है नहीं। दूसरों को प्रभावित करने का सरल तरीका है, भाषा का अलंकृत करता है नहीं, भाषिक अभिव्यक्ति को प्रभावित बनाता है।
अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, उच्च प्राथमिक स्तर पर व्याकरण शिक्षण का कौन सा तरीका सर्वाधिक प्रभावी है? पहला दिया है व्याकरणिक बिंदुओं पर कार्यपत्रक तैयार करना बच्चों को देना नहीं, बच्चों को भाषा प्रयोगशाला में व्याकरणीय कोटियों का अभ्यास कराना, व्याकरण के बिंदुओं पर, पर जो है एक एक करके चर्चा करना नहीं, पढ़ाए जा रहे पाठ के संदर्भ में आए व्याकरणिक बिंदु को स्पष्ट करना, ये बिल्कुल सही है। क्वेश्चन क्या है, पाठ पढ़कर बच्चों से प्रश्न बनवाने से क्या होता है? पहला दिया है, इस बात का पता चलता है कि बच्चे प्रश्नवाचक शब्दों में शब्दों से परिचित हैं कि नहीं है। दूसरा दिया है, शिक्षक को यह जानने का अवसर मिलता है कि बच्चों ने पाठ को कितनी गहराई से समझा है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन क्या है, भाषा शिक्षक की भूमिका में महत्वपूर्ण यह है कि वह वह क्या? पहला दिया है, पाठ्य पुस्तक आधारित आकलन के स्थान पर स्वयं बहुविकल्पी प्रश्न तैयार करे, पाठ्य पुस्तक को ही आकलन का एकमात्र आधार माने, पाठ्य पुस्तक को समय सीमा के भीतर पूर्ण करा दे, नहीं। ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट हो जाएगा। पाठ्य पुस्तक की सीमा से स्वतंत्र होकर विविध संदर्भों में भाषा प्रयोग को महत्व दे। क्वेश्चन क्या है, उच्च प्राथमिक स्तर पर कहानी शिक्षण का उद्देश्य नहीं है, तो क्या उद्देश्य नहीं होता? पहला दिया भाषा के विविध प्रयोगों से परिचय कराना। दूसरा है शब्द किस प्रकार संदर्भ से अर्थ देते हैं, इससे परिचय कराना। कहानी लेखन की विभिन्न शैलियों से परिचय कराना। ऑप्शन नंबर डी क्या है, हिंदी भाषा में लिखी गई सभी कहानियों से परिचय कराना। अगला क्वेश्चन क्या है, आलिया अक्सर अपने कॉपी में कुछ न कुछ लिखती रहती है, एक भाषा शिक्षक होने के नाते आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी? पहला दिया है, आलिया को कोई बीमारी है, इसका इलाज कराया जाए, बिल्कुल गलत। आलिया को कॉपी के पन्ने खराब करने की आदत है, उसे मना किया जाए, गलत। आलिया अपने मन की बातों की अभिव्यक्ति करना चाहती है, उसे लेखन को कक्षा में प्रदर्शित किया जाए, बिल्कुल सही। क्वेश्चन हमारा है, एकांकी पढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका है, तो एकांकी पढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका क्या होता है? बच्चों से अलग-अलग पत्रों के संवाद पढ़वाए जाए और फिर जो है एकांकी का मंचन हो, बिल्कुल सही।